स्मार्टफोन का जो आता है एक लेटेश डिस्प्ले के साथ और डिस्प्ले जो आपको यहां पर इस तरह से काम करता है जहां पर आपको अपने फिंगर को सिर्फ रक्षन स्क्रीन के ओपर और फोन अनलॉक हो जाएगा यह दो सबसे इंपोर्टन चेंजेज जो है इन कुछ हद तक Oxygen OS के ओपर भी चेंजेज जो आपको मैं कल बताऊंगा हमारे नए वीडियो के अंदर OnePlus 6T लेने की गलती मत करना कोई खास major improvements आपको उसमें देखने को नहीं मिल रहे है बेटर स्टिक टू OnePlus 6 जो अलड़ी अगर आपने ले लिया तो आप खुश नसीब है अभी मुझे एहसास हो रहा है कि Mi Mix 3 OnePlus 60 से वे वे बेटर है मैं honestly कहता हूँ वे बेटर है OnePlus 60 से Xiaomi का Mi Mix तो इतने सारे phone market में पड़े हुए हम क्यों फिर इसका phone लेंगा बात तो यह हो जाती है आपने कुछ खास इंप्रूमेंट नहीं लाई है अपने फोन के अंदर जो हम बोले क्या एंप्रूमेंट लाए क्या फोन है ऐसा कुछ भी नहीं है and 3.5 mm jack It's definitely an appealing smartphone, it's not as impressive as other OnePlus flagships of the recent past When the OnePlus 60 arrived in our offices, most of us in our team had the same reaction It's okay, it's fine And that's majorly because the OnePlus 60 does not seem like a huge upgrade I know there's the new notch, the new in-display fingerprint scanner But it's not a big deal really Namaskar दोस्तों, मेरा नाम है Gaurav, आप देख रहे हैं Technical Guru जी, चली शुरू करते हैं जहां पे आप बिना tripod के काफी अच्छी photos क्लिक कर सकते हैं रात के समय मतलब भाईया, फोन को सिर्फ हाथ में पकड़ना है और जो रोशनी है वो बढ़ती चली जाएगी और यहां पर दोस्तों बात करते हैं Front Fishing Camera की तो यहां पर हम करते हैं अपना Famous Selfie Test जहां पर यह ली मैंने Selfie और अगर दोस्तों देखते हैं Details को तो भाईया डाड़ी का अब एक एक बाल दिसकते हैं मतलब Selfie आई है बड़ी ही कमाल कि Face Unlock कितना Fast है क्या यह पुराने OnePlus Phones की तरह है तो जी हां दोस्तों यह तो भाईया बिल्कुल करता है फोन को Unlock Button दबाते ही मतलब बस दबाया और एक जटके में दोस्तों आ जाते हैं अब सीधा फोन के अंदर UI में